नमस्कार, मैं प्रेरणा शर्मा think tank पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जिस तरीके से देश में रीमेक का जमाना चल रहा है, हर चीज का पार्ट टू होता है, ठीक इसी तरीके से अमित शाह ने सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट टू किया है। आपको बता दूं कि कुछ दिनों पहले सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था, PFI के अड्डों पर ताबड़तोड़ छापेमारी की गई थी ईडी और पीएफईडी और एनआईए की संयुक्त टीम के द्वारा। देश में कई राज्यों में PFI के अड्डों पर छापेमारी की गई थी और इसी सब में 120 गिरफ्तारी भी हुई थी। अब इन गिरफ्तारियों को चलते गिरफ्तारी की छापे पड़े। मुख्य अधीश जो होते हैं, जो हर एक अड्डे का जो मेन मालिक था, उन सभी को गिरफ्तार किया। मुखिया जो बने बैठे थे उन सभी के पास से तमाम तरीके के मोबाइल फोन्स और लैपटॉप बरामद हुए हैं। और आपको सुन के हैरानी होगी कि उनके अंदर ऐसी ऐसी चैट्स मिले हैं, ऐसी ऐसी चैट्स मिले हैं जो आपको हैरान कर देंगे। इन्होंने बच्चों को फुसलाया, जो छात्राएं हैं, लड़कियां हैं, युवा लोग हैं, उन सभी को फुसलाया। इन्होंने छात्राओं का एक अलग विंग बनाया। इन्होंने इन्होंने एसडीपीआई नाम की अपनी एक राजनीतिक पार्टी बनाई। इन्होंने इतने बड़े षड्यंत्र को अंजाम देने का काम किया और दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को मुस्लिम राज्य बनाने की पूरी तैयारी में थे। और इन्होंने एक विभाग बनाया था, गुप्तचर विभाग, जिसमें उन्होंने उन लोगों को काम दिया था, उन्हें तमाम तरीके के गैजेट्स दिए थे, ऐसे ऐसे गैजेट्स दिए थे जिससे ये जासूसी कर सकते हैं और आरएसएस और बीजेपी के नेताओं का पीछा करने के लिए, आरएसएस और बीजेपी के नेताओं की हत्या करने के लिए गुप्तचर विभाग बनाया हुआ। पिछले दिनों हम सभी ने देखा किस तरीके से देश के अलग-अलग राज्यों में बीजेपी और आरएसएस के कार्यकर्ताओं की जो है हत्या कर दी गई। अब ये काम उसी गुप्तचर विंग का था, उन्हें पता लगता था, उन्होंने पूरी जानकारी निकाली, इस बंदे का दुकान पे जाने का समय कितना है, आने का समय कितना है, सोने का समय कितना है, किस समय ये बाहर होता है, अकेला होता है। और इनका केवल एक काम था, वो पूरी जांच, वो पूरी जो रिपोर्ट है PFI के मुख्यालयों तक पहुंचाने की। तो ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट टू करना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप यकीन नहीं करेंगे, जब दूसरी बार जब PFI के अड्डों पर छापेमारी की गई तो उसमें 130 गिरफ्तारियां फिर से हुई, जिसमें गुप्तचर विंग के कई लोग थे, छात्र विंग की छात्राओं की गिरफ्तारियां हुई, एसडीपीआई के जो दल है उससे गिरफ्तारियां हुई। इनका केवल एक ही मकसद है, दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को इस्लामिक राज्य बनाना, भारत की पूरी डेमोग्राफी ही बदल देना। दूसरी बार जब गिरफ्तारियां हुई, टोटल 130 गिरफ्तारियां हुई और पहली स्ट्राइक और दूसरी स्ट्राइक को मिलाकर पूरी 250 गिरफ्तारियां हुई हैं, जो एक बहुत बड़ा आंकड़ा है, जो सुनने में बहुत चौंकाने वाला है।
सिर्फ यूपी से 48 गिरफ्तारियां हुई हैं, एमपी से 21 गिरफ्तारियां हुई हैं, कर्नाटक से 80 गिरफ्तारियां हुई हैं। और दिल्ली का आंकड़ा तो आप सभी को चौंकाने वाला है। दिल्ली से जामिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी और शाहीन बाग के इलाके से टोटल बत्तीस गिरफ्तारियां हुई हैं। हालांकि वहां पर धारा 144 पहले से ही लगा दी गई थी, इसीलिए वहां पर ज्यादा हुड़दंग नहीं मचा, दंगे नहीं मचे। लेकिन कर्नाटक में बहुत आगजनी हुई, दंगे हुए, लेकिन वहां पर भी सेना चौकन्नी थी, इसीलिए मामला कंट्रोल हो गया। ये भी बात सामने आई इस पूरी स्ट्राइक में कि करोड़ों का पैसा मिला है इनके पास। जिस तरीके से ये चंदा इकट्ठा करते हैं, धर्म परिवर्तन करवाते हैं, धर्मांतरण करवाते हैं लोगों का, लव जिहाद को बढ़ावा देते हैं। और इनका मेन टारगेट है यूपी से जो नेपाल की सीमा अड़ी हुई है, वहां पर दलित वर्ग की जो मासूम लड़कियां हैं उनको बहलाते फुसलाते हैं मुस्लिम वर्ग के लड़के, क्योंकि वो पूरी डेमोग्राफी ही चेंज कर देना चाहते हैं देश की। तो ऐसे में बहुत जरूरी हो जाता है इनके खिलाफ एक ताबड़तोड़ एक्शन लेना, जो अब अमित शाह ने करके दिखाया है। इनका टोटली मकसद है दो हज़ार सैंतालीस तक इस्लामिक राज्य बनाना। ये केवल यूज कर रहे हैं हिंदू लोगों को, लड़कों को, लड़कियों को, नथिंग एल्स, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। इनकी पूरी योजना ये है दो हज़ार सैंतालीस तक अपने कुछ एमपीज बना ले, एमएलएज बना ले, एक पूरा मोहल्ला तैयार कर ले जहां पर सब मुस्लिम मुस्लिम रहे। यदि कोई हिंदू हो भी तो अपने आप ऐसी हरकतें करें कि वो हिंदू मोहल्ला छोड़ के चला जाए। लाइव एग्जाम्पल्स देखे हुए हैं। ये लोग करते क्या है मैं आपको बताती हूँ। मुझे अपना घर बेचना है, कीमत पंद्रह लाख है, लेकिन मुझे सामने से ऑफर हो रही है तीस लाख रुपए। लेने वाला कौन है? एक मुसलमान है और एक आम प्रॉपर्टी डीलर वही घर पंद्रह लाख में खरीद रहा है। तो लालच के चलते मैं तीस लाख में घर बेचूंगी। फिर सच सामने आता है कि वो कर कौन रहा है, उसके लिए PFI फंडिंग कर रही है। इनकी सोची समझी योजना है कि पूरे एक मोहल्ले में सिर्फ मुसलमान हो, इन्हें अपनी जनसंख्या बढ़ानी है। हम देख रहे हैं किस तरीके से देश में माहौल चल रहा है और सिर्फ और सिर्फ लोगों को इस्तेमाल किया जा रहा है। लव जिहाद मैंने आपको बताया, एनआईए के द्वारा रिपोर्ट आई है, एनआईए के द्वारा कहा गया है कि लव जिहाद शायद इतना खतरनाक नहीं है जितना खतरनाक ये है। पाकिस्तान में बैठे हुए आतंकवादी संगठन आईएसआईएस लोग हमारे देश में जो है आतंकवाद फैला रहे हैं, आतंकवादी गतिविधियों को जो है बढ़ावा दे रहे हैं, देश में लोगों के मन में जहर घोल रहे हैं, वो ज्यादा खतरनाक है। इससे नुकसान क्या होगा? या तो वो व्यक्ति, एक तो वो व्यक्ति घट गया, दूसरा कभी भी मारा जाएगा, या तो पुलिस के हाथों मारा जाएगा या कभी ना कभी खुद ही अपनी हरकतों से वही लोग उन्हें मार देंगे जो आज उन्हें बढ़ावा दे रहे हैं।
अब देखिए किस तरीके से केरल में हिजाब विवाद हुआ, उसमें जो लड़की थी शायद उसे पता भी नहीं था उसे करना क्या है, 50 लाख का उसको इनाम दे दिया, जा गई हिजाब पहन के चार पांच नारे लगाए, काम खत्म। केवल यूज किया जा रहा है। पंजाब में देखिए किस तरीके से नशे को चलते, नशे के चलते कितने बड़े-बड़े अपराध हो रहे हैं। तो ये केवल यूज कर रहे हैं, चाहे धर्मांतरण की राजनीति हो, चाहे नशे की राजनीति हो, चाहे वो किसी भी चीज की राजनीति हो, इन्हें बस अपनी संख्या बढ़ानी है और दो हज़ार सैंतालीस तक इस्लामिक राज्य स्थापित करना है। तो ऐसे में अब सरकार जो एक्शन ले रही है, ताबड़तोड़ छापेमारी हो रही है, ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए स्वर्णिम अवसर है PFI को, क्योंकि ये पूरी आईएसआईएस जो बैठी है पाकिस्तान में पूरा वही कंडक्ट कर रही है। देश को बचाने के लिए सरकार जो कर रही है, हैट्स ऑफ है, उसमें हमें पूरा योगदान देना है और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना है ताकि लोगों के मन में थोड़ी जागरूकता आए कि वो कर क्या रहे हैं और उन्हें किस चीज से बचना है। तब तक के लिए आप सभी से इजाजत चाहेंगे। नमस्कार।